इस घर में आज से पहले कभी किसी ने मालती को नाम लेकर नहीं पुकारा था। कसक की दहाड़ सुनकर मालती भी एकदम सहम गई थी। अपनी बेटी का ऐसा रूप देख तुलसी की भी नम आंखें सूख गई थी। और सब कमरे के बाहर आते हैं, लेकिन विक्रांत वहीं खड़ा होकर कसक को घूरे जा रहा था। तभी कसक विक्रांत की ओर बढ़ती है और उसके कान जोर से लपक कर खींचती है। बेटा जी, जब माँ कुछ कहे ना तो सुन लेना चाहिए। माँ बाप की बात ना मानने वाली औलाद बेलगाम घोड़े की तरह हो जाते हैं, जिन्हें खींचकर रास्ता दिखाना होता है। कसक उसके कान खींचती हुई कमरे से बाहर करने लगती है।
आ आ आ, यू, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं लड़की। विक्रांत, छोटी माँ है वो तेरी। ये लड़की लड़की क्या लगा रखा है? माफी मांग इनसे। मैंने कहा माफी मांग।
और विक्रांत नजर झुकाकर कसक के आगे हाथ जोड़कर जाड़ पीसते हुए बोलता है,
सॉरी छोटी माँ।
कसक सबके मुंह पर दरवाजा पटकते हुए बंद कर रही थी। तभी वह अपनी माँ की ओर मुस्कुराकर देखती है। मैंने कहा था हमारी बेटी हार कभी नहीं मानेगी जी। लक्ष्मी ने अब दुर्गा का रूप ले लिया है। देखते ही देखते पूरे सात दिन बीत गए। सबको इंतजार था कि सात दिन बाद भी क्या कसक जिंदा लौटकर बाहर आएगी, और इनमें से कुछ की यही इच्छा थी कि वह मर ही गई होगी। कसक कमजोरी से जमीन पर बेहोश पड़ी थी कि अचानक उसके कान में ट्रेन के इंजन और हॉर्न की तेज आवाज सुनाई देती है। हर तरफ चारों ओर धुआं ही धुआं था और देखते ही देखते कसक किसी प्लेटफॉर्म की बेंच पर खुद को पाती है। बेंच पर बैठी कसक के कानों में दूर से आ रही ट्रेन की आवाज पड़ती है। वो झट से हाथ में किताब उठाकर अपने कपड़े और माथे की बिंदी ठीक करती है। तभी उसके ठीक सामने आकर ट्रेन रुकती है और उसमें से अंबुज बाहर आता है। जैसे जैसे अंबुज करीब आ रहा था, कसक की सांसें उछाल मार रही थी। अंबुज बिना कुछ कहे उसके बगल में आकर बैठ जाता है और कुछ सेकंड तक दोनों अपनी खामोशी के बीच ट्रेन से निकल रही छू छू की ध्वनि को सुनते रहते हैं। तभी अंबुज बोल पड़ता है,
ओ, आजकल आप ये किताब पढ़ रही हैं।
ओ ये ये तो मैं कब की पढ़ चुकी।
तो क्या है इस खास कहानी में?
खास खास तो बहुत है। कहानी में किसी लड़की का आखिरी स्टेशन आने वाला है और उसके पास बैठा लड़का उससे अपने प्यार का इजहार नहीं कर पा रहा।
और फिर आखिरी स्टेशन आया क्या? क्या हुआ लड़की के साथ? लड़के ने उससे अपने दिल की बात कही?